जैहिन साथियो मैं इस समय भारत की राजधानी दिल्ली के एक पेट्रोल पंप पे हो पीछे आप आदर्निय प्रधान मंत्री जी का होडिंग देख सकते हैं पेट्रोल पंप पर मैं यहाँ पर कोशिश करूंगी जो पेट्रोल और डीजल का दाम चुका कर यहाँ पर कुछ ल करें हैं आज हर पेट्रोल पंपर आपको लगबग यही महौल दिखेगा हम लोग तांत्रिक अधिकारों का इस्तमाल करते हुए देश का एक नागरिक दूसरे नागरिक से बात करेगा और जो भी सच्छाई है वो आपके सामने हम लाकर रखेंगे सर आप पेट्रोल डलवा डीजल की कीमत आपको मालूम है कितनी है अभी कितने रुपर लीटर नभभे और कच्छे तेल की कीमत कितनी है बाजार में आज आपको मालूम है अंतरास्ट यह बाजार में सब कि अलगे आपको कोई कजूर नहीं है और कि बहुत अच्छे है आप क्या करते हैं सरकारी जोब है प्रेवीट है बिजनस है करमचारी है सरकारी कुछ मी शेंधी लेकिन इसमें और प्रशवर कि अधार प्रेंग पीछे से कहां से सब पीछे कहां से और देगे गौर्मेंट पर क्यों कर रहा है चाहती ही लिए इस düst लिए पिर भी ना चाहा कर भी क्या मजबूरी है कि गरीब और आम आदमी की जेब में डाका डाल कर चार लाख करोड एक साल में ले लिया तो लगा कहा है यह बताने के लिए भी नहीं है आपके बता पाएंगे कहां लग रहा है एक साल का यह पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ा कर ठीक कर रही है और इसको 100-200 भी कर दें आपको फरक नहीं पड़ेगा ने पीछे से किसका तेल कमपनेों का प्रेशर है यह शक्स ने आपके सामने कहा पीछे से तेल कमपनेों का प्रेशर है इसलिए सरकार को नाचाकर भी अदाम बढ़ाने पड़ रहे हैं और उनको लगता है की कीमते जो हैं वो ठीक है पेट्रोल की बात में, मैं ओवराल गोल्ड नहीं हम मिसरम हमेंगाई के मुद्धे पर बात कर रहे हैं Central Government has taken a decision, there has to be a reason आपको क्या reason लगता माम इस फैसले के पीछे या, without understanding I will not be able to work बोलना बहुत असान है, किसी को भी criticize कर दा Right, absolutely But I am completely with the Central Government's decision तो यह आप बड़े दामों के साथ है, उनके फैसले के अपको लगता है कि अगर वैट और एकसाइस कम कर दिया जाए तो थोड़ी आप गरीब आदमी को रहत मिल जाएगी They are thinking about it They are thinking, आपको लगता है, आप तच में है किसी के केंदर में, सरकार में I am not able to tell you all these things Okay, but आपको लग रहा है, वो कुछ कर रहा है, तो उमीद है, आप मुझे लगता है I trust our central God You trust Modi ji Right So, मैंने आपको पहली कहा था, बहुत लोग आपको ऐसे मिलेंगे जिने लगे का दोस्तों भी हो जाए तो उन्हें कुछ फरक नहीं पढ़ता है आपको लगता है कि दुगने क्या चार गुना भी हो जाए उन्हें फरक नहीं पढ़ता है अब हम यह भाई साव है, इनसे भी पूछेंगे Sir आप पेटोल डलवाएंगे या डीजल डीजल आपको लगता है दाम चीक है और भी बढ़ा दिये जाए आपको फरक नहीं पढ़ेगा या थोड़ा कम होना चाहिए आम जनको राहत देने के लिए आपको पता लगे तो आपको शाहिए ये चिब होएगा ने पर आज की तारीक में आप नहीं जान पारे कि एक साल में चार लाख करोड़ एक साल में टेक्स से जो भरा है वो कहां खर्च किया है आपके पास जनकारी है बता आप पाएंगे लास कर आप कई सब्सक्राइब देख रहे हैं गौर्मेंट के अजिन नहीं हो पा रही है इंडस्टीज अभी जो है कॉर्पेट टैसे होते हैं नीचे जो इक टैसे चले है पूरी की पूरी की पूरी रेवेन्यू रेटी थी वो बन दो चुके हैं तो बब प्रस्पोर्ट रहे हैं और खर्चे बढ़े हुए हैं इस लिए आपको लगता है कि पेट्रोल डीजल के दाम ले लिए तो वह मुफ्थ है फिर भी आपके लिए मुफ्थ है वो क्या आप तो पे कर रहे हैं और अगर आप जखेंगे कि अधिव वर्ग होता है आप जो पे कर सकते हैं तो आपको लगता है कि दो सो लीटर भी हो जाए आप तया है तेक्स के रूप में बड़े हुए दामों को और देने के लिए अच्छा आपको लग रहा है और ऐसे आपात काल में हो रहा है जो अभी अभी आपात काल में अपने देश के लिए अगर कुछ भी कर सकता हूं तो आप यह मानते हैं यह दाम आज से नहीं पिछले साथ साल से कच्छे तेल की किमते साथ साल में गिरी है और दाम बड़े है और इन साथ सालों में आप एक प्रज़ेक्ट बता सकतें जो जनता में खर्चुआ हो कोई एक प्रज़ेक्ट करोड कमाया गया है अब बता सकते हैं कहां खर्च किया है आपकी जानकारी है कहीं ज़ोड़ा सा मुझे लगता है आप एटूकेटीड है आप लोग आपकी जानकारी होगी तो दूसरों को भी पाएंगे लेकिन अच्छा लगा आपसे बात करके मैं वहीं को सात्यों कह रही थ होंगे और जिनको लगता है कि वो टेक्स देकर इन दामों को बड़ा भी दिया जाए पर आप जादा तर देखेंगे यह वो लोग हैं जो गाडियों में हैं जो गाडियों में जैसे आपने तीन महिलाओं को देखा उससे पहले एक हजबन और वाइफ ने बोला उन्हें पूरे वीडियो को ध्यान से देखिएगा पूरे वीडियो को ध्यान से देखिएगा मैं फिर कह रही हूं पैसे वालों को ये महंगाई पेट्रोल डीजल ना चुबा है ना कभी भी चुबेगा उनके लिए बिलकुल चांदी है दिवाली है लेकिन हम जब बात करते हैं तो हम बात करते हैं उस आम गरीब आदमी की जिसके पास रोजगार नहीं है बेरोजगारी है तनखाय नहीं ब अच्छिए के लिए बात कर लिए टो चांदी नहीं जिसके लिए बेल इकन